हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है जुनैद रज़ा, खेल प्रभारी PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE Panari Lalitpur. मैं आज फिर से आपके लिए लेकर आया हूँ physical education की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट सीरीज़, जो कि आपको उपयोगी होगी UP TGT, PGT physical education, KVS, NVS या किसी भी स्टेट की physical education की एग्ज़ाम में। साथ ही साथ रेलवे हो, एसएससी हो, टीईटी हो, सीटेट हो या कोई भी ऐसी एग्ज़ाम जिसमें स्पोर्ट्स खेल एक टॉपिक आता हो जीएस के अंतर्गत, उस उन सभी एग्ज़ामों के लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि यहाँ से इस टॉपिक से खेल से उन एग्ज़ाम में भी दो से तीन क्वेश्चन जो हैं वो हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। और ये जो मैंने वीडियो में जो क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं ये यूपी टीजीटी में जो है 2013 और 14 में पूछे जा चुके हैं और लगातार एग्ज़ामों में पूछे जाते हैं, ख़ासतौर से रेलवे और एसएससी के जीएस वाले पोर्शन में। तो आइए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, आ, लेडी रतन टाटा कप किस खेल से संबंधित है? लेडी रतन टाटा कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने इसके लिए हैं। पहला ऑप्शन जो है वो है बास्केटबॉल, दूसरा जो ऑप्शन है वो है हॉकी, तीसरा जो ऑप्शन है वो है खो खो और चौथा जो ऑप्शन है वो है क्रिकेट। और इसका जो सही आंसर है वो है हॉकी, यानी कि लेडी रतन टाटा कप जो है वो हॉकी के से संबंधित है, हॉकी में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कौन सा आसन सारे योगासन करने के अंत में किया जाता है? कौन सा आसन सारे योगासन करने के अंत में किया जाता है? ठीक है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं। पहला ऑप्शन है प्राणायाम, दूसरा ऑप्शन है पद्मासन और तीसरा ऑप्शन है शवासन और चौथा ऑप्शन है सुखासन। और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी शवासन। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। खो खो मैदान की माप क्या होती है? खो खो मैदान की माप यानी कि खो खो का मेजरमेंट आप लोगों को बताना है। ठीक है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं इसके लिए। पहला ऑप्शन है उनतीस बाई सोलह मीटर, दूसरा ऑप्शन है तीस बाई पंद्रह मीटर, तीसरा ऑप्शन है अट्ठाईस बाई पंद्रह मीटर और चौथा ऑप्शन है वो है अट्ठाईस बाई सोलह मीटर। और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन के अकॉर्डिंग उनतीस बाई सोलह मीटर। साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक जानकारी और दे दूँ, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है 2013 में पूछा गया था, वहाँ से लिया गया है, लेकिन नए मेज़रमेंट में जो है 29 की जगह 27 कर दिया गया है खो खो के ग्राउंड को, तो इसका भी आप लोग ध्यान रखिए। आगे चलते हैं, ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ ओलंपिक वाले सेशन में, तो आई होप अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखी होगी तो इसका आंसर आपको 100 परसेंट पता होगा। ओलंपिक ध्वज में गोलों की संख्या होती है। बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। और इसके ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए है तीन, ऑप्शन नंबर बी है चार, ऑप्शन नंबर सी है पाँच, ऑप्शन नंबर डी है सात। और इसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पाँच गोले होते हैं ओलंपिक के ध्वज में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अर्जुन अवार्ड कब दिया जाता है? अर्जुन अवार्ड कब दिया जाता है, यानी कि डेट आप लोगों को बताना है। चार ऑप्शन में आप लोगों के सामने डेट दी हुई है। पहला ऑप्शन है पाँच अगस्त, दूसरा ऑप्शन है पच्चीस अगस्त, तीसरा ऑप्शन है तीस अगस्त और चौथा ऑप्शन है उनतीस अगस्त। और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उनतीस अगस्त को अर्जुन अवार्ड जो है वो दिया जाता है। साथ ही साथ मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, आप लोगों को भी पता होगा उनतीस अगस्त बहुत महत्वपूर्ण डेट है। इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि खेल दिवस कब मनाया जाता है, तो उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। उनतीस दिवस को क्या महत्वपूर्ण, क्यों महत्वपूर्ण डेट है, क्यों ये खेल दिवस मनाया जाता है, क्योंकि मेजर ध्यानचंद जी का, जिन्हें हम दद्दा के नाम से भी जानते हैं, मेजर ध्यानचंद दद्दा के नाम से भी जानते हैं, उनका जन्म दिवस है, इसलिए इस डेट को हम लोग जो है वो खेल दिवस के रूप में मनाते हैं और इसी डेट को अर्जुन अवार्ड दिया जाता है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा है, दौड़ने के लिए बनाए गए पथ की स्टैंडर्ड माप क्या होती है? यानी कि जिस आ, आ, स्टेडियम में या कहीं भी जहाँ पे ओलंपिक्स या इंटरनेशनल या नेशनल एथलेटिक्स होती है, वहाँ पे दौड़ने के लिए जो ग्राउंड बनाया जाता है उसकी माप हमें बताना है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है 400 मीटर ट्रैक, एक मिनट में पेंसिल ओपन कर लूँ, हाँ 400 मीटर ट्रैक, दूसरा है 800 मीटर ट्रैक, तीसरा है 200 मीटर ट्रैक और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो स्टैंडर्ड जो ट्रैक होती है वो होती है 400 मीटर की, यानी कि इसमें जो है वो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा।
अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, भारत में महिला हॉकी क्लब की स्थापना कब हुई? ठीक है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, सन पूछा है। पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ चौहत्तर, दूसरा है उन्नीस सौ पचहत्तर, तीसरा है उन्नीस सौ छिहत्तर, चौथा है उन्नीस सौ सतहत्तर। और इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1975 में भारत में महिला हॉकी क्लब की स्थापना हो चुकी थी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, उसी के नीचे आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा पेनाल्टी कॉर्नर किस खेल से संबंधित है। अच्छा, यहाँ पे ख़ास तौर से ध्यान दीजिएगा, बच्चे इस क्वेश्चन को थोड़ा सा इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और एग्जामिनर ख़ास तौर से ऐसे क्वेश्चन डालता है। कल की वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि पेनाल्टी किक की बात हो रही थी, ठीक है, और यहाँ पे पेनाल्टी कॉर्नर है। तो ये दो अलग-अलग चीज़ें और दोनों, दोनों अलग-अलग गेम से ताल्लुक़ रखती हैं। तो मैं क्लियर कर देता हूँ, पहले इस क्वेश्चन को देखते हैं। चार ऑप्शन है, पेनाल्टी कॉर्नर किस खेल से संबंधित है। पहला है हॉकी, दूसरा है फुटबॉल, तीसरा है बास्केटबॉल और चौथा है वॉलीबॉल। तो इसका जो सही आंसर है वो है हॉकी, ठीक है। पेनाल्टी कॉर्नर की जगह अगर पेनाल्टी किक होता तो फिर वो फुटबॉल से संबंधित हो जाता है। इसको ख़ास तौर से ध्यान में रखना, बच्चे अक्सर इसमें गलती करते हैं, पेनाल्टी कॉर्नर और पेनाल्टी किक में कंफ्यूज हो जाते हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, बास्केटबॉल से संबंधित ट्रॉफी है, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि बास्केटबॉल से कौन सी ट्रॉफी संबंधित है। चार ऑप्शन आप लोगों को दिए गए हैं ऑलरेडी। पहला ऑप्शन है, पहला ऑप्शन जो है वो है एस एम अर्जुन राजा, दूसरा है पूर्णिमा ट्रॉफी, तीसरा है ध्यानचंद ट्रॉफी और चौथा है इनमें से कोई नहीं। और बास्केटबॉल से इनमें से जो ट्रॉफी संबंधित है वो है एस एम अर्जुन राजा, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा क्या कह रहा है, किसी संस्था की, संस्थान की चार दीवारी के अंदर आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता। किसी संस्थान की मतलब जैसे स्कूल है या कॉलेज है, उसकी चार दीवारी के अंदर जो प्रतियोगिता होती है उसे क्या कहते हैं, और ऐसी प्रतियोगिता में सिर्फ उसी संस्थान के बच्चे प्रतिभाग करते हैं। तो चार ऑप्शन है, एथलेटिक्स मीट, इंट्रामुरल्स या एक्स्ट्रामुरल्स प्रतियोगिता बोलते हैं नहीं, या फिर इलेक्शन। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, चार दीवारों के अंदर जो प्रतियोगिता आयोजित की जाती है उनको इंट्रामुरल्स प्रतियोगिताएँ बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा आपको, यहीं से देख लेते हैं। बास्केटबॉल की भार का, सॉरी, बास्केटबॉल की बॉल का भार कितना होता है, यानी कितना वेट होता है बास्केटबॉल का, ये हमें बताना है बेसिकली। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए हुए हैं। ऑप्शन नंबर ए 625, ऑप्शन नंबर बी 624, ऑप्शन नंबर सी 626, ऑप्शन नंबर डी 627। और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी बास्केटबॉल का जो वेट होता है वो 625 ग्राम होता है। यहाँ पे ग्राम नहीं, सॉरी लिखा है, मैंने ध्यान नहीं दिया। 625 ग्राम इस बॉल का वेट होता है बास्केटबॉल का। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, भारतीय खेल प्राधिकरण का गठन किस वर्ष हुआ था? ठीक है, चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है 1974, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ चौरासी, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ चौरानवे और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ चौरासी में भारतीय खेल प्रति प्राधिकरण का गठन हो चुका था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राष्ट्रीय खेल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? ये मैं अभी ऊपर डिस्कस ऑलरेडी कर चुका हूँ, तो डायरेक्ट ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है पाँच सितंबर, दूसरा है चौदह फरवरी, तीसरा है दो अक्टूबर और चौथा है उनतीस अगस्त। और इसका सही आंसर जो होगा वो है उनतीस अगस्त। इस दिन मेजर ध्यानचंद जी का जन्मदिन होता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। भारतीय उड़न सिख का क्या नाम है? ये सभी को पता होगा। भारतीय उड़न सिख हम किसके, किसको कहते हैं, बताने की ज़रूरत नहीं होगी, फिर भी ऑप्शन देख लेते हैं। पहला है करतार सिंह, दूसरा है बूटा सिंह, तीसरा है बहादुर सिंह और चौथा है मिल्खा सिंह। तो आप सभी लोगों को पता होगा, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मिल्खा सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा आपकी स्क्रीन पर, यहीं से देख लेते हैं। 2000 मीटर की दौड़ में धावक को क्या दिया जाता है? ठीक है, स्टैगर दिया जाता है, क्योंकि ताकि क्योंकि गोलाई होती है एक लाइन में तो खड़े करके हम लोग उन्हें दौड़ा नहीं सकते, क्योंकि फिर जो बगल में खड़ा होगा उसे ज़्यादा दौड़ना पड़ेगा, क्योंकि गोलाई है, गोल होता है ट्रैक, तो इसीलिए उनको स्टैगर दिया जाता है। तो 2000 मीटर, 2000, सॉरी, 200 मीटर की दौड़ में कितना स्टैगर दिया जाएगा ये हमें देखना है। तो पूर्ण स्टैगर, आधा स्टैगर, एक सही एक बटा दो स्टैगर या इनमें से कोई नहीं। और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उसको आधा स्टैगर दिया जाता है। आगे चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2010 को, 10 को राष्ट्रीय मंडल खेल कहाँ आयोजित होंगे? क्योंकि ये वाला जो क्वेश्चन है वो 2009 के पेपर से लिया गया था, इसीलिए यहाँ पे होंगे हैं। ठीक है, आप हुए कर सकते हैं। 2010 में राष्ट्रीय मंडल खेल कहाँ आयोजित हुए? तो इसका मैं दे ऑप्शन देख लेते हैं। पहला टोक्यो, दूसरा नई दिल्ली, तीसरा सिडनी और चौथा दोहा। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, नई दिल्ली। पहली बार यहाँ पर राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ध्यानचंद जी किस खेल से संबंधित हैं? अभी ऊपर डिस्कस हम लोग उन्हीं के बारे में कर रहे थे, आप लोगों को पता होगा, बताने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है वॉलीबॉल, दूसरा ऑप्शन है फुटबॉल, तीसरा ऑप्शन है क्रिकेट, चौथा ऑप्शन है हॉकी। और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी हॉकी जो है वो हॉकी से संबंधित हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा क्या कह रहा है, हैंडबॉल खेल क्षेत्र की क्या माप होती है? चार ऑप्शन है, तीस बाई बीस मीटर, चालीस बाई पच्चीस मीटर, पच्चीस बाई बीस मीटर या चालीस बाई बीस मीटर। और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चालीस बाई बीस मीटर। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, दिखाई दे रहा होगा अटैक लाइन किस खेल से संबंधित है? कबड्डी, खो खो, फुटबॉल या वॉलीबॉल। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो अटैक लाइन है वो किससे संबंधित है, वॉलीबॉल से, यानी कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। लास्ट टू क्वेश्चन है, देख लेते हैं। अजलन शाह कप प्रतियोगिता संबंधित है, यानी किस खेल से संबंधित है ये हमें बताना है। चार ऑप्शन है, हॉकी से, फुटबॉल से, सॉरी पहला ऑप्शन है क्रिकेट से, दूसरा है फुटबॉल से, तीसरा है हॉकी से और चौथा है वॉलीबॉल से। और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हॉकी से संबंधित है। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फेडरेशन कप प्रतियोगिता किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन है, हॉकी से, फुटबॉल से, बेसबॉल से, वॉलीबॉल से। तो आयोग ने जो 2009 में इसका आंसर दिया था वो है फुटबॉल, लेकिन फेडरेशन कप जो है वो और भी प्रतियोगिताओं में आयोजित होता है, हॉकी में भी होता है। तो इस क्वेश्चन को जो है वो आप लोग थोड़ा सा सर्च कर लीजिएगा, क्योंकि ऑप्शन में तो दो दो सही हो रहे हैं, ठीक है, लेकिन आयोग ने जो आंसर माना था वो माना था फुटबॉल, तो वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो कैसी लगी आप लोगों को ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आप अपने फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ये वीडियो अगर आप PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE का यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे कॉलेज से जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप वीडियो देख सको। साथ ही साथ अगर ये वीडियो आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करिए और अगर ये वीडियो आप इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कीजिए। अगर PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहा है उस पर कॉल करके आप अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और मैं एक चीज़ आप लोगों को बता दूं कि physical education के इस वीडियो से पहले के वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ पर physical education के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर इसके पहले के सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। आप उनको देखिए और चाहें तो आप ऑफलाइन सेव करके रख सकते हैं, चाहे तो आप नोट्स बना लें ताकि आप रिवीजन कर सकें। आई होप ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, सेफ रहिए, हैव अ नाइस।